Let's do question number 30 of exercise 5A, that is arithmetic progression. Question number 30 is the ninth term of an AP is minus 32. Ninth term AP की माइनस थर्टी टू है। हाथों हाथ लिखते चले जाते हैं जिससे कि प्रॉब्लम ना हो। हमारी नाइन्थ टर्म AP की माइनस थर्टी टू है, ये कह रहा है। आगे देखिए, आगे क्या कह रहा है, and the sum of the eleventh and thirteenth term is, AP की इलेवेंथ और थर्टींथ टर्म का सम क्या है, माइनस नाइन्टी फोर। और हमें क्या निकालना है, common difference of the AP निकालना है, that means D निकालना है। तो हमें वो कह रहा है इलेवेंथ टर्म और थर्टींथ टर्म का सम हमारा है माइनस नाइन्टी फोर, तो हमें डी निकालना है। तो डी इक्वल्स टू ये निकालना है। तो अब कैसे करेंगे, देखिए नाइन्थ टर्म हमारी माइनस थर्टी टू ले दे रखी है, तो अगर हम टी नाइन का फॉर्मूला लिखें तो ये क्या आएगा, a plus n minus one into d आएगा। तो टी नाइन कितना दे रखा है, minus thirty two equals to a कितना है, ए हमें पता नहीं है, नाइन्थ टर्म है तो एन नाइन हो गया, माइनस वन इंटू डी। अब minus thirty two brackets open किए तो ए प्लस नाइन में से वन गया एट, एट डी आ गया। या तो इसको यहीं छोड़ दीजिए, एलिमिनेशन मेथड से करिए या सब्सटीट्यूशन मेथड से, ये आपके ऊपर बात है। इसके लिए लीनियर इक्वेशन चैप्टर ज़रूर देखें। अब यहाँ से मैंने ए की वैल्यू निकाल ली, एट डी को भी लेफ्ट हैंड साइड ले गई, तो माइनस थर्टी टू और माइनस का एट डी हो गया हमारा। ये आ गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। मैं सब्सटीट्यूशन मेथड से कर रही हूँ। अब हमारी, हमें ये पता है इन दोनों की टर्म को प्लस करके 94 आता है माइनस का, तो हम पहले अलग-अलग टर्म्स निकाल लेंगे क्योंकि n हमारा डिफरेंट हो जाएगा, इसलिए हम क्वेश्चन में वहीं नहीं निकाल रहे, अलग-अलग निकालेंगे। तो ये आ गई a plus n minus one into d, तो a हमें पता नहीं, प्लस इलेवेंथ टर्म थी माइनस वन इंटू डी, तो ये आ गया a प्लस टेन डी। अब इसी तरीके से थर्टींथ टर्म हमें पता है, आप देखेंगे डायरेक्टली भी लिख सकते हैं thirteen term a plus twelve d, और यही आएगी a plus n minus one into d, that is a plus thirteen minus one into d. Next time से मैं पूरा सॉल्व करके नहीं लिखूंगी, डायरेक्टली भी लिख सकती हूँ, राइट। अब हमें दे रखा था टर्म 11 और टर्म 13 को ऐड करके हमारा आता है माइनस नाइन्टी फोर, और हमारी टर्म 11 क्या आई थी, ए प्लस टेन डी, और टर्म 13 आई थी ए प्लस ट्वेल्व डी।
equals to minus ninety four. तो अब ये कितना आ गया, two a plus twenty two d equals to minus ninety four आ गया। अब ए कितना आया था, ए आया था हमारा minus thirty two minus eight d. ये हमारी आ गई सेकेंड इक्वेशन। अब हम इसको क्या कह सकते हैं, putting a equals to minus thirty two minus eight d in equation second, right. तो two into minus thirty two minus eight d plus twenty two d equals to minus ninety four. हमने एक ही वैल्यू रख दी। तो अब ब्रैकेट्स ओपन किए तो ये आ गया माइनस का sixty four minus sixteen d, two की मल्टीप्लिकेशन की ब्रैकेट में, plus twenty two d equals to minus ninety four. अब डी की वैल्यूज लेफ्ट हैंड साइड छोड़ती हूँ और बाकी सब दूसरी साइड लेके जाती हूँ। तो ये आ गया minus sixteen d plus twenty two d equals to minus ninety four, उधर जाके सिक्सटी फोर प्लस का हो गया। तो ये कितना आ गया, ट्वेंटी टू में से सिक्सटीन गए, इस सिक्स डी प्लस का आएगा क्योंकि ट्वेंटी टू प्लस का है। नाइन्टी फोर में से सिक्सटी फोर माइनस हुए, दैट इज थर्टी माइनस का, क्योंकि नाइन्टी फोर माइनस का था, बड़ी वैल्यू माइनस की थी। अब थर्टी अपॉन सिक्स हो गया क्योंकि तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो डी कितना आ गया हमारा माइनस फाइव, कॉमन डिफरेंस आ गया हमारा minus five is the answer.